स्टूडेंट, आँखों में मंजिलें थीं, गिरे और संभलते रहे, आंधियों में क्या दम था, चिराग तो हवा में भी जलते रहे। स्टूडेंट, आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि July से बोर्ड एग्जाम की तैयारी कैसे करें class 10 science का। यानी कि science आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, तो आप लोग, अ, science की तैयारी कैसे करें। बच्चों का स्कूल जो है July में खुल जाता था, लेकिन अब नहीं खुल पाया, वो आप लोग पता होगा। तो स्टूडेंट, अब आप घर पर ही इस महीने में science की तैयारी कैसे करें, तो बहुत बड़ा सवाल है बच्चों के लिए और बच्चे सोच रहे हैं हम कैसे करें। तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कैसे करें इस science की तैयारी, वो भी घर पर ही। तो आप समझिए पूरे कॉन्सेप्ट को, July से बोर्ड एग्जाम की तैयारी कैसे करें, वो भी आपका science का। तो स्टूडेंट, आपको ये तो पता होगा कि हमारा science जो है फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी तीन चीज़ों से मिलकर बना है। यानी कि फिजिक्स आपका अलग है, केमिस्ट्री आपका अलग है, बायोलॉजी आपका अलग है class 10 science में। अब आपका फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बायोलॉजी है। फिजिक्स आपका जो है न्यूमेरिकल्स के लिए ज़्यादा जाना जाता है, केमिस्ट्री आपका रिएक्शन के लिए और बायोलॉजी आपका जो है वो जीवों के लिए। अब इन तीनों आप लोगों को समझना है कि फिजिक्स को हमें कैसे पढ़ना है, केमिस्ट्री को हमें कैसे पढ़ना है, बायोलॉजी को हमें कैसे पढ़ना है। तो मैं आप लोगों को बताऊंगा कैसे पढ़िए इसे। अब मैं आप लोगों को केवल July का बता रहा हूं, एक महीने में हम क्या करें इन तीनों जो आपका science का सब्जेक्ट है इनके साथ। तो पहले तो अपना एक शेड्यूल बनाइए, एक टाइम टेबल बनाइए स्टूडेंट। आप लोग पहले एक टाइम टेबल बनाइए, अभी मैं आप लोगों को और अच्छे से समझाऊंगा स्टूडेंट, लेकिन पहले आप लोग इसका एक टाइम टेबल जरूर बनाइए। आप लोग सभी सब्जेक्ट का बनाइए, अगर आपको ज़्यादा इंटरेस्ट है तो इन तीनों का आधा आधा घंटा, एक एक घंटा का टाइम टेबल बना लीजिए। आधा आधा घंटा बहुत है, डेढ़ घंटा आपके लिए एक सब्जेक्ट के लिए बहुत है। तो आप लोग फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी का आधा आधा घंटे का टाइम टेबल बना लीजिए। दूसरा, बोर्ड एग्जाम का लक्ष्य जरूर बनाएं। आपका 85% है या 90% लाने का टारगेट है या 90 प्लस लाने का टारगेट है, ये जरूर रखिए स्टूडेंट। अगर आपका एक लक्ष्य रहेगा तभी आप लोग अच्छे मार्क ला सकते हो। अगर आपका लक्ष्य नहीं रहेगा तो आप अच्छे मार्क जरूर नहीं ला पाओगे। तो आप लोग लक्ष्य जरूर बनाइए। अब हमें कैसे करें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी की तैयारी science में, तो स्टूडेंट समझिए, science आपका जो होता है वो आप लोगों को कैसे तैयारी करना है। पहले तो आप लोग फिजिक्स जो है टारगेट बनाइए July में कि हमें एक दो, दो लेसन इसमें पढ़ना है, ठीक है। पहला लेसन एंड सेकंड लेसन, दो, दो लेसन हमें जरूर पढ़ना है July में। केमिस्ट्री में भी आपको फर्स्ट एंड सेकंड दो लेसन पढ़ना है, आपका दो दो लेसन सब में टारगेट बनाइए, ठीक है। और क्या क्या आप लोग पहले तो पूरा टॉपिक पढ़िए इसका, ठीक है। टॉपिक पढ़ने के बाद आप लोग क्या करिए कि पहले एंड दूसरे पार्ट का जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वो भी आप लोग पढ़िए। सब हमारे चैनल पर प्रोवाइड किया जाएगा स्टूडेंट, ठीक है। बहुत सारा प्रोवाइड भी कर दिया गया है। फिर इसका भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़िए, ठीक है। पीडीएफ भी आप लोगों को साथ में मिल रहा है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़िए। और इसका जैसे आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी जानना जरूरी है कि हमारे लिए कौन सा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसका भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़िए।
तो जब आप लोग एक एक दो दो लेसन पढ़ लोगे सभी में तो आप लोग अच्छे से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इनका देखिए। फिर आप लोगों को इनके जो N C E R T question को देखिए, N C E R T जो क्वेश्चन है पहले एंड दूसरे लेसन का, क्योंकि student N C E R T question ज़्यादा आपके बोर्ड एग्जाम में आएंगे, क्योंकि आपके N C E R T में कई सारे क्वेश्चन दिए हुए हैं, ठीक है। तो आप लोग N C E R T question को जरूर सॉल्व कीजिए, मैं आप लोगों को सॉल्व कराऊंगा बहुत जल्द ही। मैं आप लोगों को सब कुछ पढ़ाऊंगा स्टूडेंट। मैंने आप लोगों को केमिस्ट्री जो है चार लेसन पढ़ा दिया है, ठीक है, आप लोग पढ़ सकते हैं। फर्स्ट आपका रासायनिक अभिक्रिया समीकरण, ऐसे चार लेसन पढ़ा दिया है। फिजिक्स में पढ़ाऊंगा, एक लेसन पढ़ाया है और मैंने टॉपिक तो बहुत डाला है। बायोलॉजी मैंने एक लेसन जैव पराक्रम पढ़ा दिया है। अब मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप पढ़ाऊंगा। तो आप लोग पहले इसमें आपका टारगेट होना चाहिए कि हमें एक महीने में क्या करना है, कितना पढ़ना है, एक लेसन दो लेसन कितने पढ़ने हैं, ठीक है। तो आप लोग इतना जरूर याद रखिए फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी में। और आप स्टूडेंट देखिए, आप पहले जो है आपका केमिस्ट्री है, पहले आप लोग केमिस्ट्री दो लेसन पढ़ लीजिए, फिर आप लोग हमारे चैनल पे सब कुछ मिल जाएगा, एक दो सब कुछ सब लेसन मिल जाएगा, आप लोग उसे पढ़ लीजिए। फिर आप लोग उसमें देखिए हमने कितना पढ़ा, कितना हम जानते हैं। N C E R T question को आप लोग उठाइए, आपके N C E R T जो बुक है उसके पीछे जो क्वेश्चन होता है उसे उठाइए और उसको सॉल्व कीजिए स्टूडेंट, पूरा हल कीजिए। जब आप वो लोग हल करोगे और देखिए मैं कितना क्वेश्चन बीस में से कितना क्वेश्चन लगा पा रहा हूँ, दस बारह पंद्रह, हम कितने क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे हैं। अपना टेस्ट जब खुद लोगे तब आप लोगों को पता चलेगा हम बोर्ड एग्जाम में कैसे लिख पाएंगे स्टूडेंट, ठीक है। तो खुद पे आप लोग टेस्ट लीजिए, खुद आप लोग काफ़ी हैं कि अपने आप से टेस्ट ले सकते हैं। और मैं आप लोगों को कई सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पीडीएफ फाइल सब कुछ प्रोवाइड कराऊंगा स्टूडेंट, आप लोग चिंता मत कीजिए, अभी तो चालू हुआ है और मैं आप लोगों को लास्ट तक पढ़ाऊंगा। तो आप लोग सोचिए मैं आप लोगों को क्या क्या पढ़ा दूंगा। तो science की ऐसे आप लोग तैयारी करते रहिए, एक एक दो दो लेसन पढ़िए भी, ठीक है। आप लोग अपना टाइम मैं व्यर्थ मत कीजिए, ठीक है। आप लोगों को मैं, आप लोगों को मैं ऐसे मोटिवेशनल वीडियो लाता रहूंगा। तो स्टूडेंट ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को शेयर कीजिए अपने सभी दोस्तों के साथ, ताकि उन्हें भी मदद मिल सके कैसे हमें इसकी तैयारी करना है। और अगर चैनल पर नए आए हों तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिए, वीडियो को लाइक जरूर करना स्टूडेंट। अगर आप लोग लाइक करोगे तो ऐसे मैं हर महीने वीडियो आप लोगों के लिए अच्छे अच्छे लाता रहूँगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।